ये जो दिख रही है संजय भंडार, ये यहाँ पर लोगों की भीड़ लगी हुई थी। हम सोचा कुछ लोग नाश्ता वगैरह कुछ मिलता होगा अच्छा तभी लोग भीड़ लगी हुई है। लेकिन हुआ ये कि यहाँ कैमरे वगैरह भी लगे हुए थे और शूटिंग चल रही थी। हम लोग भी खड़े हो गए क्योंकि लोग भी खड़े हुए थे साइड पे और देख रहे थे, तो हमने भी कहा चलो हम भी देख लें। तो ये क्या चीज़ क्या चीज़ की शूटिंग थी ये नहीं पता चल पाया। और ये देखिए फिर उसके बाद हम लोग ने नाश्ता नहीं किया था तो हम लोग ने समोसा और चना खाया। और फिर वहाँ हम लोग आए थे शिमला से संजौली। अब संजौली में हम यहाँ से हमारा काम हो चुका था तो फिर हम यहाँ से कुफरी गए जहाँ अयाज़ का कॉलेज है वहाँ जाना था। तो बस हमें बस के लिए से यहाँ आए हुए थे, हमें यहाँ से बस मिलेगी फिर हम यहाँ से बैठ के कुफरी जाएंगे। तो ये देखिए बर्फ़ रास्ते में भी इतनी जमी हुई है कि कह नहीं सकते कि तो पंद्रह दिन से भी ऊपर होता जा रहा है, लेकिन बर्फ़ जगह जगह दिख रही है। लोगों के लिए, वहाँ वालों के लिए से तो ये आम है, लेकिन जो हम जैसे लोगों को देखने में नया लगता है और काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, क्योंकि जगह जगह बर्फ़ जमी हुई होती है और काफ़ी अच्छा लगता है। और हम देखिए यहाँ कुफरी पहुँच गए थे। काफ़ी खूबसूरत नज़ारा लग रहा था और काफ़ी लोग आ रहे थे। बाद में भी, क्योंकि बीच में तो स्नोफॉल हो गया था तो लोग कुछ लोग जा नहीं पाए थे। और हम लोगों को जैसे देखे तो हम लोगों को काफ़ी अच्छा लगा। और ये देखिए ये हम लोग, धूप भी बहुत तेज़ हो रही थी और वहाँ की धूप भी काफ़ी तेज़ होती है, बिल्कुल चेहरा ख़राब होता है क्योंकि वहाँ ठंड भी उतनी पड़ती है और गर्मी भी उतनी पड़ती है, क्योंकि इतनी ऊंचाइयों पे होता है तो गर्म भी होता है। और ये देखिए ये बर्फ़ वाली जगह है और ये जहाँ रहते थे अयाज़, बस वही उसी के रूम के सामने में था ये। और देख के इनको भी काफ़ी अच्छा लगा अयाज़ को कि उनको इनको बहुत ज़्यादा खुशी थी कि मैं बर्फ़ देखूँगा। इसी वजह से हम लोग कुफरी भी आए थे। कॉलेज तो जाते हैं लेकिन हमने कहा कि पता नहीं जब तक कि उनको और हमारे साथ जाना उनको अच्छा लग रहा था, इसलिए कह रहे थे कि मम्मी चलिए साथ तो देख आएंगे। तो हमने कहा कि चले चलते हैं, बस इसीलिए हम लोग आ गए और काफ़ी अच्छा लगा आके, क्योंकि बाकी हम लोग जब शिमला गए, कश्मीर गए हुए थे तो इस तरह की बर्फ़ नहीं देखे थे। था वहाँ भी बर्फ़ लेकिन ऐसा ऐसी बर्फ़ नहीं थी, ये तो बिल्कुल नमक की तरह होती है कि ऐसे उठाया और हाथ से छूट जाती है, इस तरह से बर्फ़ थी। काफ़ी अच्छी थी, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा देख के। और Aaj Ayaz Ka Birthday है इनका और आप सब भी इन्हें दुआएं दें अपनी। और हैप्पी बर्थडे अयाज़, अल्लाह पाक तुम्हें सेहतयाब वाली लंबी ज़िंदगी दे और हर खुशियों से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। फर्स्ट टाइम है जो ये अभी हम लोगों के साथ नहीं है, अब कॉलेज खुल गया है तो ये वहीं हैं और हम तो अपने घर आ गए हैं और बस इस तरह से मिस कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रही थी वैसे वहाँ पर।
हम्म।
मत छुई मैं हाथ से मत छुइए मत छुइए हाथ से।
<laughs> देख के स्लिप हो रहे हो बेटा बहुत ज़्यादा। बहुत बर्फ़ जमी हुई है, लेकिन कितने दिनों से है और लेकिन अभी तक देखो बर्फ़ पिघली नहीं है। धूप नहीं हो रही है ना इस वजह से। धूप होती भी है तो फिर भी नहीं पिघलती, पता नहीं कैसे। एक हफ़्ता पंद्रह दिन हो गया करीब करीब स्नोफॉल बंद हुए। ये खूब अच्छा लग रहा है। देखिए बर्फ़ इतनी ठंडी है कि हाथ में ले रहे हैं तो बिल्कुल बर्फ़ हाथ ठंडा हो जा रहा है। तो हम तो ज़्यादा नहीं लिया, बस ज़रा सा हाथ में उठाया बर्फ़। बेटे ने लिया, अयाज ने, और वो उसका हाथ बिल्कुल काँप गया इतना ज़बरदस्त हाथ हुआ है। पता चल रहा है कि हाँ यार, बर्फ़ ऐसी उठा के देखने से वो कुछ और होता है। ये देखिए इसका हाथ कितना बर्फ़ लाल लाल हो गया है, काँप गया बिल्कुल। हाँ बहुत अच्छा। यहीं पर इसका कॉलेज है कुफरी में, और यहीं पर काफ़ी बर्फ़ होती है। अच्छा आगे और जाएँगे तो काफ़ी बर्फ़ है, लेकिन बस इतना ही ठीक है। अब हम लोग को आना था यहाँ तक कि अब अकेले इसलिए और आगे तो जा नहीं सकते, तो इसी में खुश है।
अयाज़ का जो रूम देखना था हमें तो वो मिल चुका था, इसलिए हम लोग फ्री हो गए थे। हम लोग आज देख के ही आए थे और हम लोगों को पसंद आ गया था और मेन मार्केट में ही है और ज़्यादा नीचे भी नहीं है, बहुत अच्छा है, दस बारह सीढ़ी है बस। और हम लोग ने ओ एल एक्स में देखा तो अब बात की उन लोगों से तो उन्होंने कहा आ जाइएगा देख लीजिएगा, तो बस देख के हम लोग ने फाइनल कर लिया। और कल हम दूसरे दिन जैसे शिफ्ट भी हो जाएँगे क्योंकि हमको जो होटल है वो भी छोड़ना था, तो बस।
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive.
ये तीन दिन हम लोग इस होटल में रुके और काफ़ी अच्छा रहा हम लोगों का। बाकी हम लोग आज इसलिए देर से खाली कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों को एक दो बज गए थे रूम छोड़ने में, और क्योंकि अयाज़ का एग्ज़ाम था ऑनलाइन तो वो पूरा करने के बाद ही हम लोग निकलना था। और हम लोगों का सामान भी था तो हम लोग ने उनसे बात की होटल वालों से कि हम लोग इस तरह से कैसे नीचे ले जाएँ, जहाँ टैक्सी स्टैंड रहता है वो उन लोगों का अलाउड नहीं होता यहाँ लाना। तो उन्होंने बोला कि वो लोग रहते हैं वहाँ पर शिमला में कि लोग यही काम करते हैं, पूरा अपने कंधों पे
जैसे सिलेंडर दो दो सिलेंडर ऐसे सामान रख के, और ये जैसे हम लोगों का ये सामान था तो उनने चार पांच सामान अपने कंधे पे रस्से से कस के इतनी ऊंचाई से नीचे लेके उतरे और रखा। ख़राब ज़रूर लगता है, लेकिन क्या करें, उन लोगों का वहाँ का काम ही है इस तरह से। तो ये बस अब हम लोग निकल रहे हैं और ये देखिए, ये थे इस तरह से इनने पूरा सामान अपना हमारा लेके काफ़ी दूर तक के लेके गए थे और टैक्सी में रखा फिर। और अच्छा भी हो गया, हम लोगों को भी आसानी हो गई। ये है कि पैसे दे दे मिल जाए, लेकिन हम जैसे लोग तो नहीं रख सकते ना।
तो छोटे बैग अंदर रख देते।
बस अब अगली सीट पे आ जाएगा। फिर वहाँ कितना है जी?
वो बोले कम से कम में करवा देंगे आपका, ऐसा बोले।
वहाँ कितना देंगे फिर?
देखिए फिर हम लोग संजौली के लिए निकल चुके थे और ये यहाँ रास्ते से ही बर्फ़ मिलने लगी थी। काफ़ी पहाड़ियों पहाड़ियों जगह पे ऐसे बर्फ़ जमी हुई होती है और थोड़ी दूर का रास्ता है, पाँच दस मिनट लगा, हम लोग दस मिनट में पहुँच गए। शिमला, संजौली और कुफरी सब लगे हुए हैं। और ये देखिए यही रूम है जो अयाज़ के लिए हम लोग ने लिया है और काफ़ी अच्छा है। और शेयरिंग में नहीं लिया क्योंकि उनको पसंद नहीं है, दोनों बच्चों को हमने शेयरिंग में नहीं दिलाया है। और ये देखिए फिर वहाँ बेड और मैट्रेस तो था, तो हमने चादर और ब्लैंकेट बिछा दिया था और साफ़ सफाई उन तो उन लोग ने करवा लिया था। बस अब हम लोग पहुँचे ही थे, तो अब हम लोग ने खाना वगैरह नहीं खाए थे, तो अब हम लोग इसके बाद हम लोग थोड़ा जाके खाना वगैरह खाएंगे। और थोड़ा बहुत सामान जो बैग था वो निकाल लिया था जो ज़रूरी था। और हम लोग को फिर मार्केट भी जाना था क्योंकि हमें ब्लैंकेट और रज़ाई है वो लेना था। और ये देखिए ये बाथरूम है, ये काफ़ी बड़ा है ये भी, और गीज़र वगैरह काफ़ी बड़ा गीज़र भी लगा हुआ है और बड़ा भी है काफ़ी। और ये बेसिन वगैरह ये देखिए सिंक है, काफ़ी अच्छा है, मतलब ठीक है। दो तीन तो बज गया था, फिर हम लोग ने खाना खाया जाके और थाली ले लेते थे हम लोग। एक थाली में हम लोग तो दोनों हो जाता था क्योंकि काफ़ी बड़ी थाली होती थी, तो ज़्यादा तो खाया नहीं जाता। फिर बस ये देखिए फिर ये दो ब्लैंकेट और दो रज़ाई और रज़ाई का खोल कवर जो होता है वो लेके आ गए थे, वहीं पास में ही था बिल्कुल। और ये है हीटर जो बहुत ज़रूरी था, वही चीज़ हम लोग ने पहले ली, जैसे रज़ाई ये चीज़ें ज़रूरी थी, ब्लैंकेट तो वो लिया। फिर ये हीटर लिया, बजाज का है ये, दो साल की वारंटी भी है, क्योंकि ज़रूरी था अच्छा वाला ही लेना, क्योंकि कभी भी हो सकता था कि कभी भी वहाँ तो ऐसा है कि ज़्यादातर यूज़ होगा तो ख़राब ना हो। और ये देखिए यहाँ सब्ज़ी वाले ठेले, ये ऐसी ऐसी जगह होती हैं कि लोग।
दुकानें लगती हैं।
अभी हम शिमला में हैं और काफ़ी सर्दी हो रही है और बस इसी तरह से रज़ाई और इसमें दबे रहते हैं, काम तो कुछ होता नहीं है और नहीं काम है कोई, कहीं खाना बनाना है या करना है, कुछ भी नहीं है। टिफ़िन लगवा लिया है और दिन में तो नहीं लगवाया कि दिन का कि बच्चे वैसे भी बाहर रहेगा, कॉलेज में रहेंगे और सुबह का नाश्ता और रात का खाना है। तो हम भी दिन में कहीं भी जाते हैं तो वहाँ खाना खा लेते हैं बाहर जाके और रात में रूम में आ जाता है और हम लोग शिफ्ट हो गए परसों। और अच्छा है काफ़ी काफ़ी अच्छा है। बाकी बहुत ज़्यादा जगह जहाँ देखे थे उससे तो काफ़ी अच्छा है। और बस इस तरह से ही बिस्तर पूरा पड़ा रहता है, बिल्कुल उठाना, क्योंकि उठा तो सकते नहीं कि कोई काम का नहीं है कि आप पूरे टाइम तो आपको दबना है। यहाँ तक कि आप मोबाइल चलाएंगे तो हाथ इतने ठंडे हो जाते हैं कि ऐसा लगता है हाथ अंदर रखे रहे रज़ाई के। बहुत ज़्यादा ठंडा, बहुत ज़्यादा ठंडा है। लग रहा है ऐसा कि कब अपनी जगह चले जाएं जहाँ गर्म हो। पूरे होठ ये सब और ये सब फट गए हैं एकदम से, ज़्यादा अजीब सा लग रहा है ठंड के वजह से। और ये देखिए रूम की हालत, अभी काफ़ी कुछ जमा दिया है वैसे, कपड़े वगैरह तो जमा दिए उनके। और ये इस तरह से है। तो बस
लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए फिर समोसा पार्टी हो रही है, खाते हैं।